दोस्तों, अगर आप S B I YONO application use कर रहे हैं और लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं, यानी कि otp वगैरह रिसीव नहीं हो रहा है, तो कैसे इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, इस वीडियो में मैंने अच्छी तरीके से बताया हुआ है। वीडियो को पूरा एंड तक देखिए और उसके बाद फिर सिर्फ यही नहीं, कोई भी otp receiving problem आप लाइफ में कभी नहीं फेस करेंगे। तो चलिए मैं पहले दिखा देता हूँ कि किस तरह की एरर वगैरह आ रही हैं। सो, सबसे पहले जैसे ये योनो वाली एप्लीकेशन को आप ओपन कर लें। ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नज़र आएगा। फर्स्ट इंटरफेस जो नज़र आएगा वो इस तरीके का। उसके बाद फिर यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि आप एग्जिस्टिंग sbi कस्टमर हैं या फिर नए कस्टमर हैं। तो आ, मैं तो एग्जिस्टिंग कस्टमर हूँ। अगर आप नए हैं तो नए पे क्लिक करें, एग्जिस्टिंग है तो एग्जिस्टिंग पे क्लिक करें। तो ऐसे क्लिक कर दें। उसके बाद फिर यहाँ पर आपको एक और दो ऑप्शन आएंगे, सिम वन और सिम टू का। यानी कि बेसिकली ये आपसे जानना चाहता है कि आपका जो मोबाइल नंबर है वो सिम वन या सिम टू का है, जो कि जो मोबाइल नंबर आपका बैंक से एसोसिएटेड है वो कौन सा सिम कार्ड पे है। तो मेरे केस में सिम वन पे है। और उसके बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक कर लें। उसके बाद फिर यहाँ पर आपको अलाउ का मैसेज आएगा कि इसको अलाउ कीजिए कि आपको मैसेज सेंड करना चाहता है, ठीक है। उसके बाद कुछ देर तक इस तरह से प्रोसेसिंग होगा और प्रोसेसिंग होने के बाद देखते हैं क्या मैसेज आ सकता है। थोड़ा सा वेट कर लेते हैं या फिर मैं वीडियो को पॉज कर देता हूँ कुछ देर के लिए। ओके, तो इस तरह का मैसेज हमारा आ चुका है, can not send message now, please try again later, right. तो ये जो मैसेज है ये क्यों आया है, चलिए मैं आपको बताता हूँ और इसको कैसे इससे छुटकारा पा सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। तो कभी-कभी ऐसा प्रॉब्लम आते हैं और इसका सबसे अच्छा निदान यही है कि आपको सबसे पहले इस एप्लीकेशन को यहाँ से ओके कर लेना। ओके करके जैसे आप ओके करेंगे तो एप्लीकेशन से बाहर आ जाएंगे। तो बाहर आ गए एप्लीकेशन से। अब इसके बाद फिर आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे चले जाना है। तो इस तरह का सेटिंग का आइकन होगा आपके smartphone में, उस पर क्लिक कर लें। सेटिंग पर क्लिक करने के बाद फिर आपको चले जाना है ऐप मैनेजमेंट। मेरे मोबाइल में ऐप मैनेजमेंट नाम से है, आपके मोबाइल में कुछ और हो सकता है, ऐप लिस्ट हो सकता है या फिर इंस्टॉल्ड एप्लीकेशन हो सकता है, ये सारी चीज़ें होंगी। उसके बाद फिर ऐप लिस्ट पे चले जाना है और जो भी ऑप्शन है आपको sbi का जो एप्लीकेशन है उस पर चले जाना है, यानी कि योनो एप्लीकेशन पे जाना है, राइट, और खोजना है आपको। तो जैसे कि हमारे केस में यहाँ पर है yono sbi, इस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद फिर यहाँ पर आपको यूज स्टोरेज यूसेज का ऑप्शन दिख रहा है, उस पर क्लिक कर लेना है। और उसके बाद फिर यहाँ पर आपको क्लियर कैचेस सबसे पहले आपको कर लेना है। देखिए हमारे कैचेस क्लियर हो चुके हैं। उसके बाद फिर क्लियर डेटा पे क्लिक करना है आपको और ओके कर लेना है। दोनों चीज़ क्लियर हो चुका है। अब आपको क्या करना है, अब आपको फिर से अपना एप्लीकेशन ओपन करना है sbi yono वाला, और फिर आपको लॉगिन करना है। इस बार 110% आपका लॉगिन हो जाएगा। अब आपको कोई प्रॉब्लम नज़र ही नहीं आएगा। यहाँ पर आपको कोई प्रॉब्लम ही नहीं करेगा लॉगिन होने में, राइट। हाँ, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, कोई प्रॉब्लम आएगा ही नहीं, राइट। जैसे मैं एग्जिस्टिंग कस्टमर अलाउ कर देना है, अलाउ करने के बाद फिर वैसे ही सिम वन पर क्लिक करना है, क्लिक करने के बाद फिर नेक्स्ट करना है और अलाउ कर लेना है, और अब आपका कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा।